बोलिए Gurudev महाराज की। हर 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 महादेव। मेरा सौभाग्य है कि Gurudev के चरणों पर प्रणाम निवेदित करने के लिए अवसर मिला। ना जनामी योगम जपम नैव पूजा नतोहंग सदा सर्वदा शंभु तुभ्यम। आज भारत की संस्कृति जो हमने गुरु को, गुरु का और गुरु के लिए, ये पूरी संस्कृति इन तीन चीजों से जुड़ा हुआ है। हमें बचपन से कहा गया, गुरु गोविंद दो खड़े काको लागू पाई, बलिहारी गुरु आपनो दियो शीश नबाई। आज गुरुओं की महिमा इतनी अधिक है कि गुरु ईश्वर से भी महान होते हैं। हम जब पूजा करते हैं अभी तो हम कहते हैं अखंड मंडलाकारम व्याप्तम एन चराचरम तद पदम दर्शितम एन तस्मै श्री गुरुवे नमः। हम गुरु की वंदना करते हैं अखंड मंडलाकारम, और सौभाग्य है कि हम ऐसे गुरु की वंदना कर रहे हैं। शायद आप सबों को मालूम है, कोई ऐसा व्यक्ति यहां नहीं होंगे जो कहें कि Gurudev कहां साधना में गए और Gurudev कैसे चेन्नई आए। यही है अखंड मंडलाकारम व्याप्तम एन चराचरम। आज विज्ञान पाच्य के लोग जो भारत की संस्कृति को नहीं मानते हैं, अगर उनको मैं कहूं कि मेरे गुरु आज इस स्टेज पर बैठे हुए हैं और कोई बंबई से कोई भक्त कह दे कि Guruji मेरे दुख में मेरे पास आके खड़े हुए थे, तो कहेगा कि ये तो हो ही नहीं सकता। लेकिन ये भारत की संस्कृति और संस्कार, ये गुरु के चरणों का वंदना है कि ये होते रहा है।
इसीलिए भारत की संस्कृति इतना महान है कि विज्ञान और भौतिकता जहां अंत होता है वहां से भारत की संस्कृति की शुरुआत होती है। क्योंकि Gurudev का काम है जन कल्याण, लोगों का कल्याण करना। आज यहां बैठे लोग, इसमें से अधिसंख्यक लोग ऐसे हैं जो गुरु की दया से भौतिकता के शिखर पर हैं, लेकिन गुरु को नहीं कुछ चाहिए इनके भौतिकता से। मैं समझता हूं, अपने दिल से जानिए पराये दिल का हाल। मैं भी गया तो दो आंसू ही बहाया, और जितने लोग गए होंगे शायद अपने मन की वेदना को वहां गुरु के चरणों में ही रखा होगा। इसलिए Gurudev, मैं फिर अपनी पीड़ा आपके चरणों में निवेदित किया हूं और प्रार्थना करता हूं कि भौतिक विरासत के साथ साथ अगर सांस्कृतिक विरासत का एक प्रतीक है, प्रतीक की गुरु के चरणों में हम आशीर्वाद लेते हैं, अपना निवेदित करते हैं, यही भारत की संस्कृति है। अगर भारत की संस्कृति नहीं बचा तो भारत का कुछ नहीं बचेगा। बोलिए जय Gurudev.